हेलो फ्रेंड्स मैं सुस्मा को हार्ड वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिजैन लेकर आई हूँ आज मैं आपको ये सुन्दर सा डिजैन बनाना सिखाऊंगी कि ये कैसे बनाया गया है प्रेंट से डिजैन देखने में जितना सुन्दर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है इस डिजैन को आप बच्चों के स्वेटर जैन्ड स्वेटर, लेडिज, कारडिगन, जैकेट, गल्टो, फ्रॉप, कुर्टी, कैप किसी भी प्रोजेक्ट पर अपलाई कर सकती हो सभी प्रोजेक्ट पर ये डिजैन बहुत ही सुन्दर लगता है ये design बनाने में बहुत आसान है, इसे new beginners भी आसानी से बना सकती है इस design को बनाने के लिए आपको 12 के multiple फंदे लेकर प्लस 4 फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे तो ये design आपके project पर इस तरह से adjust हो जाएगा 12 के multiple देखिए, आप इसमें 12 फंदे गिन लीजिए, फिर से 12, फिर से 12 इस तरह से आप 12 बार 12 यानी 12 बार 12 फंदे गिनते जाएए लाश्ट में आपके 4 फंदे होने चाहिए ये design सीधी side से शुरू होता है और 10 सलाईयों में हमारा design complete हो जाता है तो चलिए friends इस design को बनाना शुरू करते हैं तो ये देखिए friends इस design को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं 28 फंदे 12 के multiple करके और उसमें 4 फंदे एक्स्ट्रा यहाँ पर फंदे डालने के बाद एक सलाई सीधी side से और एक सलाई उल्टी side से मैंने उल्टी बनाई है आप अपने project ले कोई भी border बना लीजिए border के बाद आपको फंदे बढ़ाने हो तो आप इसमें उल्टी side से फंदे बढ़ा कर सीधी side से इस design को शुरू कीजिए यह आपकी अपनी मर्जी है तो देखिए एक दो और यह तीन तो पहला फंदा हमारा एजस्टीच हो गया उसके बाद हम दो फंदे उल्टे बनाएंगे अब हम धगा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे देखिए एक दो तीन और यह चार अब देखिए यह एक और यह दो इन दो फंदे के हम आगे से स्लाई डालेंगे किसी फंदे के अंदर स्लाई नहीं डालनी है दो फंदे के आगे से ऐसे डालेंगे और यहां पर हम एक फंदा ऐसे एक्स्ट्रा बुन लेंगे यह जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया इसको वापस से हम इस स्ला करके बुन देंगे अब ये वाला जो फंदा है इसको भी हम उल्टा ही बना देंगे अब धागा पीछे करेंगे और चार फंदे हम सीधे बनाएगे एक दो तीन और ये देखिए चार तो ये अब ध्यान दीजिए पहला फंदा एजस्टी इसे छोड़ कर दो उल्टे ये चार सीधे दो फंदे पर डिजैन बनाया फिर चार सीधे तो ये हमारे बारा फंदे हो गई है यही बारा फंदे का डिजैन आपको बार बार रिपीट करती तो एक बार फिर से ध्यान से देखी हम इसी डिजाइन को बना रही हैं, दो फंदे उल्टे एक और ये दो, धागा पीछे करेंगे चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, और ये चार, अब एक और ये दो, इन दो फंदे के हम आगे से ऐसे स्लाई डालेंगे, एक फंदा हम यहां पर इस तरह से एक्स्ट्रा बना लेंगे और ये जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया इसको हम वापस इस लाई पर डाल देंगे धागे को अपनी तरफ ले आएंगे एक तो ये जो एक्स्ट्रा बनाया ये वाला और दो में से एक ये इन दो का एक फंदा हम यहां पर उल्टा बना फिर धागा पीछे और चार फंदे सीधे एक दो और ये देखिए तीन चार तो हम ने फिर से ये बारा फंदे का डिजाइन बनाया अब इसी डिजाइन को आप बार बार रिपिट करते जाएए लास्ट में आपके फिर तीन फंदे बचेंगे इनको आप उल्टा बना इली सलाई डिजैन की कम्प्लीट हो गई है जितने भी फंदे हो ऐसे 12-12 फंदे का डिजैन बनाते जाए और लास्ट के 3 फंदे उल्टे अब आज ये इसकी दूसरी सलाई और उल्टी साइड पर इस डिजैन में उल्टी साइड की सभी सलाईयां बिल्कुल उल्टी बुने ज अब आज ये इसकी तीसरी सलाई और सीधी साइड पर तीसरी सलाई को देखिए पहला फंदा एजस्टीच है यहां से अब हम डिजैन को शुरू करेंगे एजस्टीच के बाद दो फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे अब यहां हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे से एक्स्ट्रा बना लेंगे और इसको हम सलाई के उपर लाएंगे धागा अपनी तरफ करेंगे यह एक्स्ट्रा फंदा और यह जो दो हैं इसमें से एक ले लेंगे और दो का एक फंदा उल्टा बना देंगे इस फंदे को में हम उल्टा ही बुन लेंगे फिर धागा प्जागा अपनी तरफ करेंगे इन दो फंदे का एक पंदा ऐसे बना देंगे फिर इस फंदे को भी उल्टा बुंदेंगे धागे को पीछे ले जाएंगे और तीन फंदे सीधे एक दो और ये तीन एजस्टीज के बाद ये हमने बारा फंदे का डिजैन बनाया इसी को बार बार रिपेट करेंगे फिर से देखिए दो फंदे ये उल्टे धागा पीछे करेंगे अब तीन फंदे सीधे एक दो और ये तीन देखिए एक इधर से सीधा और एक ये आगे से स्लाई डाल कर एक एक्स्ट्रा फंदा बना लेंगे और इसको हम स्लाई के ओपर डाल देंगे धागा अपनी तरफ करेंगे अब ये जो एक्स्ट्रा बनाया और एक फंदा ये लेके दो फंदे का एक फंदा हम उल्टा बुन देगे इस फंदे को भी उल्टा ही बुन फिर से धागा पीछे लेकर जाएंगे एक और एक इदर से सीधा आगे से स्लाई डालेंगे इन दो फंदे के आगे से स्लाई डाल कर एक फंदा एक्स्ट्रा बनाएंगे इस को स्लाई के उपर लाएंगे धागा अपनी तरफ कर देंगे दो का एक फंदा उल्टा बुन देंग ऐसे ही आप बारा बारा फंदे का डिजाइन बनाते जाएए और लास्ट में आपके तीन फंदे हैं इनको उल्टा भुन लेजिए तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की तीन सलाईयां कम्पलीट हो गई चोथी सलाई है और उल्टी साइड है इसे आप धागा अपनी तरफ करके उल्टा भुन कर कम्पलीट कर दीजिए तो यह देखे फ्रेंट्स चार सलाईया कम्पलीट हो गई और अब आगए हम इसकी पांचमी सलाई और सीधी साइड पर पांचमी सलाई को देखे कैसे पूरा करेंगे पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाईए उसके बाद हम दो फंदे उल्टे भुनेंगे धागा पीछे और यहां दो फंदे सीधे बनाएंगे एक और यह दो अब देखे यह सीधा और एक यह वाला इन दो फंदे के आगे से ऐसे सलाई डालेंगे एक फंदा एक्स्ट्रा बनाएंगे और इसको स्लाई के उपर ले आएंगे धागा अपनी तरफ करेंगे और अब यहां दो फंदे का एक उल्टा बुन देंगे इस फंदे को भी उल्टा ही बना देंगे अब हम धागा पीछे करेंगे और यहां बीच में हम दो फंदे सीधे बुनेंगे एक और ये दो अब एक फंदा ये एक इधर से सीधा इन दो के आगे से स्लाई डालेंगे एक फंदा एक्स्ट्रा बनाएंगे और स्लाई के उपर ले आएंगे धागे को अपने तरफ करेंगे, दो का एक फंदा हम उल्टा बनेंगे, फिर इस फंदे को भी उल्टा बना लेंगे धागा पीछे करेंगे और यहां दो फंदे सीधे एक और ये दो एजस्टीज के बाद ये हमारा 12 फंदे का डिजाइन बन गया इसी को आप बार बार रिपीट कीजेगा फिर रिपीट कर रहें डिजाइन को दो फंदे उल्टे धागा पीछे और दो फंदे सीधे एक और ये दो धागा पीछे ही रहे एक सीधा और एक ये वाला इन दो फंदे के आगे से स्लाई डाल कर एक फंदा एक्टा बनाएंगे और इस स्लाई के उपर लाएंगे धागा अपनी तरफ करके फिर दो फंदे का एक फंदा उल्टा बना देंगे और इस फंदे को भी हम उल्टा ही उन लेंगे धागा पीछे अब दो फंदे यहां सीधे बनाएंगे बीच में एक और ये दो अब एक ये वाला और एक इदर से सीधा इन दो के आगे से स्लाई डाल कर एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और इसे हम स्लाई के उपर ले आएंगे धागा अपनी तरफ करेंगे इन दो का एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे फिर इस फंदे को भी उल्टा ही बुन देंगे यहाँ पर हमारे ना फंदे बढ़ते हैं ना घटते हैं साथ के साथ इक्वल होते चले जाते हैं धागा पीछे अब दो फंदे ये सीधे बार बार इसी डिजैन को रिपेट कीजिए लास्ट के तीन फंदे आपके उल्टे आ जाएंगे तो यहाँ पर हमारी पांच सलाई या डिजैन की कमप्लीट हो गई छटी सलाई उल्टी साइड पर धागा अपनी तरफ कर लीजिए और उल्टा बुनते हुए छटी सलाई को कमप्लीट कीजिए तो यह देखिए छटी सलाई या डिजैन की कमप्लीट हो गई सातमी सलाई और सीधी साइड पर सातमी सलाई को अब ध्यान से देखिए पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाईए उसके बाद हमारा डिजैन शुरू हो जाता है दो फंदे उल्टे धागा पीछे एक फंदा ये सीधा अब ये सीधा और एक ये इन दो के आगे से सलाई डालेंगे एक फंदा एक्स्टा बनाएंगे और सलाई के ओपर ले आएंगे धागा अपनी तरफ करके हम यहाँ दो फंदे का एक फंदा बना देंगे फिर एक फंदा और उल्टा धागा पीछे और बीच में हम चार फंदे यहाँ सीधे बनाएंगे देखिए एक दो तीन और ये चार फंदे सीधे आ गए अब एक ये और एक ये सीधा दो के आगे से स्लाई डाल कर एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और इसको स्लाई के ओपर ले आएगे धागा अपनी तरफ करेंगे और यहां दो का एक फंदा उल्टा फिर इस फंदे को भी हम उल्टा बनेगे धागा पीछे एक फंदा ये सीधा, अब इसी डिजाइन को दोबारा रिपीट करना है, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक सीधा, ये एक सीधा और एक ये, इन दो के आगे से स्लाई डाल लेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा बना कर स्लाई के उपर डाल देंगे, धागे को अपनी तरफ कर लेंगे, दो का एक फंदा उल्टा, फिर ये वाला फंदा भी हम उल्टा ही बुन देंगे, धागा पीछे और चार फंदे सीधे एक दो तीन और ये चार अब देखे ये वाला और ये सीधा आगे से स्लाई डाल लेंगे और एक फंदा एक्ष्ट्रा बना कर स्लाई के उपर डाल देंगे धागा अपनी तरफ कर लेंगे और दो फंदे का यहां एक फंदा बना देंगे फिर इस फंदे को भी हम उल्टा बुन लेगे, धागा पीछे एक फंदा सीधा, इसी डिजैन को बार बार रिपिट कीजिए, लास्ट के तीन फंदे उल्टे, आपको ये फंदा सिलिप करना हो तो सीधा बुन सकते हो, अब आज ये इसकी आठ मी सलाई और उल्टी साइड पर इसे आप धागा अपनी तरफ करके उल्टा उल्टा बुन लेजिए, तो ये देखिए, आठ सलाई या डिजैन की कम्प्लीट हुई, नौमी सलाई और सीधी साइड पर, नौमी सलाई को आप जहान से देखिए, अब यहाँ पर हमारा डिजैन कम्प्लीट हो रहा है, एज़ धागा अपनी तरफ कर लेंगे, और ये एक्स्ट्रा वाला और इक ये, इन दो का हम एक फंदा उल्टा बना देंगे, फिर इस फंदे को भी उल्टा ही बनाएंगे, धागा पीछे और बीच में 6 फंदे सीधे आएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, और ये 6, अब देख धागा अपनी तरफ करेंगे, और यहाँ दो का एक फंदा उल्टा, इस फंदे को भी हम उल्टा ही बुन लेंगे, तो ये देखिए, यहाँ से यहाँ तक जो डिजैन बनाया, इसी को बार-बार रिपेट कीजिए, धागा हमारा अपनी तरफ ही रहेगा, और ये दो फंदे हमारे अब उल्टे क्योंकि नेक्स्ट इजैन की शुरुवात हो गई है, अब धागा पीछे करके, ये सीधा और एक ये वाला, दो के आगे से स्लाई डालेंगे, एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे, और स्लाई के उपर डाल देंगे, फिर धागा अपनी तरफ करके, दो का ए फिर एक फंदा हम ये उल्टा, धागा पीछे करके, छे फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पांच, और ये छे, आब देखे ये वाला और ये सीधा फंदा, इन दोनों के आगे से स्लाई डालेंगे, एक्स्ट्रा फंदा बनाकर स्लाई के उपर डाल देंगे, धागे को अ फंदा बन देंगे, फिर ये एक फंदा उल्टा, अब लास्ट के तीन फंदे हम उल्टे बन लेंगे, तो यहाँ पर हमारे डिजैन की नो सलाईया कंप्लीट हो गई, दस्वी सलाई को आप बिल्कुल उल्टा उल्टा बना दीजिए, तो ये देखिए, मैंने इसकी दस्व बता देती हूं, ताकि डिजैन को रिपिट करने में आपको कोई भी प्रोब्लम ना हो, तो पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाईए, यहाँ से नेक्ट बार के डिजैन की पहली सलाई फिर से शुरू हो रही है, एजस्टीज के बाद दो फंदे उल्टे हो गए, धा फंदा बनाकर सलाई के उपर डाल देंगे, यहाँ से देख लिजे, बिल्कुल पहली सलाई हमारी बन चुकी है, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे का एक फंदा उल्टा बना देंगे, फिर इस फंदे को भी उल्टा पुनेंगे, धागा पीछे चार फंदे अब हमा तीन और ये चार एक और ये दो दो फंदे के आगे से स्लाई डालिए एक एक्स्ट्रा फंदा बना कर स्लाई के उपर डाल दीजिए धागा अपनी तरफ करके दो फंदे का एक फंदा उल्टा बनाईए फिर एक फंदा अब धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे एक द दो, तीन, और ये चार, लास्ट में आपके तीन फंदे होंगे, ऐसे डिजैन को जब बार बार बनाते जाओगे, तो इनको आप उल्टा बना दीजे, तो देखिए, नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो गई है, उल्टी साइड की सभी सलाईयां उल्टी बुनी जाएंगे, तो जब आप बार बार इनी दस दसलाईयों को बनाओगे, तो ये देखिए, आपका इस तरह से बहुत ही प्यारा सा ये डिजैन बनता चला जाएगा, तो अगर आपको ये डिजैन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज आप इस वीडियो को ला आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सके, तैंक यू